नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है MSSSE Notes में है तो दोस्तों आज हम बात करेंगे Math के Mock Test की तो मैंने ऐसे-ऐसे Questions लिये हैं जो आपके Exam Point of View से बहुत ही जादा Important है तो आप ये सारे Questions को आप Note Down कर लिजे और आप सारे Questions का Screenshot ले लिजे दोस्तों इस Questions को Solve करने का तरीका ये है कि आप क्या करेंगे ये वीडियो आप देख रहे हैं तो सबसे पहले मैं जैसे Questions लिखा हुआ आप क्या करेंगे वीडियो प्रॉस कर देंगे दन एक बार खुछ से ट्राई करेंगे ज आप अपना मॉक टेस्स दीजिए और आपके जितने भी Questions सही होंगे आप कमेंट बॉक्स में हमें बता दीजेगा कि आपने इतने Questions सही हैं मैं लगबग 10 Questions कराऊंगा तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का टॉपिक और दोस्तों अगर अभी भी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजे उसके बिल्कुल भी पैसे नहीं लगते हैं और ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देजेगा देखिए सबसे पहला प्रश्निया पे लिख क्या होता है जैसे ax² प्लस bx प्लस c is equal to 0 यह होता है हमारा equation ठीक है अब हम इस equation के साथ क्या करेंगे comparison करेंगे तो comparison करने पर हमें क्या मिलेगा जैसे यहां पर a की value है ना तो a की value यहां पर इसका x का coefficient क्या है यहां पर 1 है तो a की value हमें मिल गई 1 then यहां पर हम b ki value अगर देखेंगे तो b ki value यहां परे दिया है minus 4 और यहां पर c की value दिया है is equal to k ठीक है a b c तीनो की value आगे अब आप यह पूछोगे कि इसका हम करेंगे क्या तो इसके बारे हम आगे बताते हैं कि इसका हम क्या करेंगे तो देखिए इसके जो मूल होते हैं मूल ठीक है तो मूलों का योग जो होता है यानि alpha plus beta वे is equal to होता है minus b upon a के और मूलों का गुडण फल जो होता है यानि alpha into beta होता है वे होता है क्या c upon a ओके तो देखिए जब alpha plus beta is equal to minus b upon a and alpha into beta is equal to c upon a तो देखिए यहां पर एक मूल दिया हुआ है कितना 6 दिया हुआ है it means कि यहां पर मालजे आप alpha की value रख देंगे 6 ठीक है तो यहां पर क्या होगा जैसे alpha की value आपने 6 रख दिया तो alpha plus beta is equal to minus b अब देखिए आपर minus b का मतलब minus 4 मतलब b की value कितनी है minus 4 है तो हम यहां पर b की value put करेंगे तो minus and minus का multiply होगा तो क्या हो जाएगा plus हो जाएगा तो इसके लिए मतलब यहां पर क्या हो जाएगा 4 upon और c की और यहां पर a की value कितनी दी थी अगर हम 6 को अब उस साइड लेके जाएंगे इसको क्या कहेंगे left hand side and right hand side तो जब हम इसको right hand side लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा हमारा plus से minus में हो जाएगा यानि यह minus हो जाएगा तो beta is equal to कितना हो जाएगा minus 2 okay friends तो यह minus 2 हो गया अब उसके बाद हम क्या करेंगे देखिए उसके बाद देखिए यहां पर minus 2 इसकी beta की value आ गई अब हमको निकालना है किसकी c की value c क्या होता है k की value ठीक है क्यों alpha and 2 beta से k की value निकलेगी c upon a तो alpha and 2 beta is equal to क्या होगा k अब हमको alpha की value भी पता है और beta की value भी है तो alpha की value माल ज़े 6 है और beta की value हमने कितने निकाली 2 निकाली है तो is equal to किसके हो जाएगा k तो 6 into 2 यानि minus 12 is equal to क्या हो गया k okay so that is the answer okay so k is equal to कितना आ गया minus 12 चले दोस्तों देखते हैं अगला question देखिए दोस्तों अगला प्रसने है कि निम्रिखित वृत्ताकार आरेख चना की उपज निरूपित करते हैं यदि खेत एक की उपज 400 kg है तो खेत B की उपज कितनी होगी तो देखिए यहां पर दोस्तों रेडियस दी हुई है दोनों खेतों की पहले की रेडियस दी क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वाय इसको लेक्वाइस कुपटल है बीदे र की वइलवश यहां पर कितनी है ट्यू है और Moment स तो इसकी वैल्यू हमको क्या करनी है फाइंड करनी है ठीक है तो देखे कैसे है जब 4 is equal to 400 तो यहां पर हम 1 is equal to निकाल लेंगे 1 is equal to कितना हो जाएगा 400 divided by 4 it means 100 यानि 1 is equal to 100 आ गया तो 9 is equal to कितना हो जाएगा 9 is equal to 9 into 100 it means 9 is equal to 900 यानि यह जो बी का है यह कितना आ गया यह 900 हो गया 900 क्या किलोग्राम में so that is the answer so come on the next point next question है कि एक वर्ग और आयत का छित्रफल बराबर है यदि आयत की लंबाई वर्ग की भुजा से 25% अधिक हो तो आयत की चोड़ाई वर्ग आयत की चोड़ाई वर्ग की भुजा से कितनी छोटी होगी देखी यहां पर दिया है कि एक तो इतनी बड़ी है तो कितनी छोटी होगी जब इस टाइप के questions आ गया है कि जैसे एक जो लंबाई है वे बीस परसेंट अधिक है तो इस टाइप के कुछ questions आते हैं तो उनका एक ट्रिक यह होता है कि हम लगा देते हैं क्या आर पॉन आर प्लस हैंड़ेड इन्टू हैंड़ेड यह होता है मारा फॉर्मूला यह होता है परसेंट ठीक है तो हम इसी पर रखेंगे देखे 25 परसेंट इंक्रीजमेंट हो रही है इस यहां पर लिखेंगे आर्टी जगर क्या लखेंगे 25 यहां पर लिखेंगे 25 प्लस हैंड़ेड इंटू हैंड़ेड उम्मीद कर रहा हूं कि आप मेरा रूल फॉलो कर रहे होंगे वहले वीडियो को पॉस करके खुश से ट्राइक कर रहे होंगे तो देखें पचीस बट आप वीडियो पॉस कीजिए और इस कुश्चन को सॉल कीजिए जो आपके स्क्रिन पर है तो चलिए सुरू करते हैं सीसे के किसी गोले की त्रिज्जा आठ सेंटीमीटर है इसको गला कर बनाये गए पांच मिलीमीटर त्रिज्जा के गोलों की कितनी संख्या होगी तो इसम इन इसम की एक बड़ा गोला यहांपर है देखी लिया मालशी यह बड़ा गोला हो गया एक एक बड़ा गोला है इस्फेर और यह छोटी-छोटी गोलिया पहले हैं तो इसकी जो डेडियस में faj किटना है पांच मिलीमीटर ठीक है तो अब देखें जैसे यह आट संटीमीट में हैं तो इनको क्या करेंगे सबसेफले या तो एक सेंटीमीटर में कितने मिली मेटर होते हैं 2020 मीली मिटर तो आट संटीमीटर बराबर किता हो जाएगा टन मिली मीटर सॉरी 80 is equal to 80 अब स्फेर का area क्या होता है तो स्फेर का area आपको पता होगा कि 4 by 3 into πाई यार क्यूब ठीक ये किसका होता है गोले का छेत्रफल स्फेर का area 4 by 3 πाई यार क्यूब तो ये इसका होगया और इसका भी यह होगा 4 by 3 इन्टू पाई इसको हम capital R ले ले लेते हैं पाई आर क्यूब ठीक अब देखिए इसकी radius एंड इसकी radius देखिए 4 by 3 पाई और 4 by 3 पाई ये cancel हो गया एंड यहां पे देखिए क्या करेंगे ये अगर आप इसको आप छोटे आर को ये जो small नंबर आएंगे वे इसके एरिया के इक्वल हो जाएंगे ना त्यानि माली हम x आते हैं x नंबर आते हैं तो यहां पे आर क्यूब है तो आर क्यूब का मतलब 5 x 5 x 3 3 x 5 ठीक क्योंकि ये 5 mm इसकी एरिया है तो इसका radius है इसमें देखिए आर क्यूब तो इसका 80 है यहां पे देखिए 80 x 80 x 80 कट कर ये 555 18 80 80 यहां पे 16 16 x 16 16 x 80 ठीक है 16 x 5 जा किता होता है x is equal to कितना आ गया 16 का क्यूब तो 16 का क्यूब दोस्तों कितना होता है x is equal to 4096 ठीक है 4096 क्या हो गया इसका answer हो गया ठीक है इतनी गोलियां बनेंगी चले देखते हैं अगला question देखिए profit loss का है किसी radio का अंकित मूल उसके क्रेम मूल से 20% अधिक है ठीक है mark price कितना है 20% जादा है cost price यदि अंकित मूल पर 10% का एक बट्टा यानि discount दिया जाए तो लाब प्रतिसत यानि percentage profit बताईए तो कैसे करेंगे आप पहले खुद से try कर लिए अब देखिए सबसे पहले क्या मानेंगे माल लो cp कितना हो गया cp अगर हम 100 माल ले ठीक है कि cp कितना है 100 है तो mark price कितना हो जाएगा जब cp 100 है तो बोला mark price कितना है 20% जादा यानि mark price कितना हो गया 120 ठीक rupees 120 rupees यह हो गया अब उसके बाद यह कह रहा था यह 10 % का discount दे रहा है यानि discount इस्को कितना है 10 % का discount दे रहा है अब discount कितना हो नहीं अगर mark price प पह टेक है Alm 59 यहानि 120 रुपे कि چीज है अगर 10 10 परसंट थना तो इसको कितना % देना पड़ेगा टोटल कितना होता है 100 % होता है 12 winners है किसके ब्रावर है अब हम अगर है इस एंडिट पर्षेंट में 10 पर्षेंट माइनस करेंगे तो यानि कितना बचेगा यह बचेगा 90 पर्षेंट ठीक है किसका 120 का निकालेंगे तो 120 का 90% मतलब 120 into 90% का मतलब upon 100 120 का 90% 0-0 cut होगा किदना गया 108 अब देखे यह क्या होगया यह हो गया Selling Price ठेक अब देखे ये क्या है Selling Price है अब Selling Price कितना है 108 और CP कितना है 100 है यानि profit कितने का हो रहा है यानि profit हो रहा है profit is equal to eight rupees का आठ रुपे का profit हो रहा है न और कितने पर हो रहा है hand rate पर हो रहा है तो एक रुपे का मतलब क्या हो गया एक रुपे बराबर एक परसेंट तो आठ रुपे बराबर कितना हो गया आठ परसेंट ठीक है तो एंसर कितना आ जाएगा 8% profit is equal to 8% चले अगला देखते हैं यह देखिए इसमें दिया है A ratio B बराबर 2 ratio 3 B ratio C बराबर 2 ratio 4 & C ratio D बराबर 2 ratio 5 तो A ratio D की value पूछा हुआ है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले सारी values लिक लिए जिसे यहां पर आप लिखें A B C D आपने यहां पर लिखी अब यहां पर देखिए A ratio B यहां पर क्या देखा है 2 ratio 3 B ratio C दिया 2 ratio 4 तो यहां पर 2 ratio 4 लिख दिया आप उसके बाद च detellounk है इस टाइप लिख लिए एक साराडी बना लेजे अब देखेंगा और डी की वालु कुछा है आप क्या की एका कुछा पूले इसका अपर से ولاi होगा तो कितना आज आज 미लाइबा यहाँ पर यहाल पर 8 हो गया अब देखें सेट टम्म में हम क्या करेंगे इसमें हम सेकेंड टर्म में 3 x 2 x 2 करेंगे ठीक है यहां से फिर यह यहां पर आएगा ठीक तो 3 x 6 x 12 यह हो गया ratio B का अब ratio C का देखिए बी ये और ये यह और ये ठीक है यह से यह जाएगा फिर यहांसे इसका एगा ठीक तो 3 x 4 ले 21 इत fla's कितना हो गया 24 ति कितना ओगए यह 24 वंगए अब क्ली का देखिए दीविये एक div या इसे लिन्यर में ऐसे 3 4 और 5 3 ट्वेल ट्वेल फाइव जा सिक्स्टी ठीक है आप अगर देखें एक रेसियो एंड प्रोपोर्शन्स का मैं एक अलग पार्ट बनाया भी हुआ हूँ आप उसको देख लिए अगर आप कहेंगे तो एक पार्ट और बना दूंगा अच्छे से तो देखें इसमें क्या है एट सिक्स्टी तो किसका पुझाता ए एनट का रेसियो पूछा है यहां पर एक का कितना है एट से कुझा है गया देखते हैं कोई धनराशी वार्सिक रूप से चकृबिदी ब्याज की दर से दो पर्स दो वर्स में 4,840 तथा 3 वर्स में 5,324 हो जाती है तो दर्ब बताईए यानि रेट बताना है आपको देखिए दो साल में इतना हो जाती है और तीन साल में इतना हो जाती है यानि एक साल का पहले हमको इंट्रेस्ट मिला यानि यह दो साल में इतना और तीन साल में इतना यानि एक साल में साल सिंपल इंट्रेस्ट में हर साल चेख रिधी व्याज़ में क्या होता है कि कि हर साल जितना चीज वड़ता है उसका हम सिंपल इंट्रेस्ट बन जाता जैसे रूपाय है bvas लग रहा है तो 120 फिर अगले साल जो है 120 का सिंपल इंट्रेस्स से बनता है तो देखिए जैसे एसाई है तो एसाई मतलब कितना इसाई निकला है दोनों को माइनस करिए 400 मतलब 500 324 को माइनस करेंगे 4800 40 से माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा देखिए 5324 माइनस 4840 इन दोनों को माइनस किया माइनस करने पर कितना आ जाएगा इसको माइनस करने पर आएगा 484 रुपीज ठीक है तो यह क्या हो गया यह हमारा सिंपल इंट्रेस्ट हो गया कितने का एक साल का है ठीक है कितने पर है यह कितने पर है यह इतने पर है इतने का इसका यानि P कितना हो जाएगा ये तो हम सीधे formula रखेंगे PRT upon 100 का तो PRT कितना हो जाएगा यहां पर P हो गया 4840 आरम को नहीं पता time कितना है one year upon 100 is equal to किसके हो जाएगा SI के ठीक देखे यह से और यह कट जाएगा 1 यानि 10 and 0 से 0 कट गया यानि R is equal to कितना आ गया 10% ठीक है दर पूछा था यह आप गया answer answer आगया आपका 10% चले देखते हैं अगला question यह question देखे receive Sun and SE slighted so is Mead करेंगे इसमें हम करेंगे तो पहला नंबर दूसरा नंबर और Dean बरावर पहला नंबर गोड़े दुसरा नंबर लसा कितना है यह मासथ कितना है 11 और लसा कितना इसमें 7700 इसको टू पहली नंबर दी हुई है कितनी इसमें 275 और दूसरी नंबर हमको नहीं पता इसको हम एक्स माल लिए अब देखे क्या करेंगे कट कर लिजे 11 से इसको कट करेंगे तो 11 11 टूजा 225 यानि 5525 आ गया ठीक देखे 25 या गया अब इस 25 को हम इससे कट करें तो 25 त्रीजा किता होता है 75 बजा टू यानि 200 तो 25 एड़ा किता होता है यहां पर 0 लगेगा 25 एड़ा 200 ठीक तो कितना आ गया एक्स के लिए लिए आ गई 308 ठीक है यह आपको गया एंसर चले देखते हैं अगला question यह question करिए आप और लाश्ट में आपको दो question दूंगा खुद से करने के लिए जिसका मैं एंसर आपको या उसका solution में अगले वीडियो में बताऊंगा चुले देखें यह वाला question क्या कह रहा है दो और दो तीहाई समकोडों में डिग्रियों की संख्या कितनी होगी तो दो और आपको संख्याउं का अनपात तीन निपात है और उनका अंतर उनपाट है बड़ी संक्या बताई है तो देख देखिए यह तो इनका हैinky राम तो मतलब इन दोनों को मैने स्कूर जाएगा पांच करेंगे जाएगा पांच-टीं श्या description पता है तो बड़ी संख्या पराबर क्या है आठ है जब एक वराबर तेज आ गया तो आठ वराबर कितना आ जाएगा तेज गुड़े आठ ठीक मल्टिप्लाइ कर दीजें एट तुजा 24 फोर एट टुजा शिक्टीन शिक्टीन और फोर टुन्टी स्वारी ठीक है आपका एं सारे कृश्चंस करने में अगर किसी कृश्चंस से प्राउलम है तो आप कमेंट में डाल दीजेगा कॉश्चं में नमबर और आपने पांको नहीं आ रहे थे तो दोस्तों अब बार यह आति हैं आपको वर्थ देने की देखे दो क्योश्चंस सापके स्क्रीन पर हैं आप इनका screenshot ले लिजे और इसका answer आप बताइए अगर नहीं आएगा तो भी बता दीजेगा कि नहीं आ रहा है ताकि अगले वीडियो में इसको समझा दूंगा आपको और दोस्तों आप subscribe, like and comment करना मत भूलेगा तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस् आप ऩक के लिए तक कि अगले चाहे तक है पास क依ा था है